मोन्टाज में ये वीडियो देखा आपने? एक वीडियो में किस तरीके से मस्जिद की दीवार पर चढ़कर भगवा गमछा पहने हुए डांस किया जा रहा है और मुसलमानों को उकसाया जा रहा है। वहीं दूसरी वीडियो में आप साफ-साफ देख सकते हैं कि हाथों में तलवारें, फरसा और सरों पर भगवा गमछा लिए ये लोग गली में तांडव कर रहे हैं, जिसका नतीजा ये हुआ कि कल राजस्थान के करौली में भयंकर दंगा हुआ, जहां पर 35 से ज्यादा दुकानें जला दी गई और 30 से ज्यादा लोगों को जख्मी होने की खबर आ रही है। अब बात करते हैं कि दरअसल ये लोग कौन हैं। ये लोग हैं बीजेपी समर्थक। दरअसल वहां पर मीना समाज, गुज्जर समाज और जाट समाज मिलजुल कर आपस में रहता है, जिसका नतीजा ये है कि वहां पर बीजेपी को भारी नुकसान उठाना पड़ता है चुनाव में। अब ये लोग चाहते हैं कि वहां पर हिंदू मुसलमान करके किसी भी तरीके से 2023 में होने वाले चुनाव में फायदा उठाया जा सके। और ये लोग आम हिंदू नहीं है, जिस तरीके से मीडिया में दिखाया जाता है या खबरें चलाई जाती है कि हिंदू जब अपने त्योहार पर बाइक रैली निकाल रहे थे तो उन पर मुसलमानों ने पत्थर फेंका या दो समुदाय में झड़प हो गई। ऐसा कुछ भी नहीं है। ये एक पूरा सिस्टमेटिक तरीके से इसमें प्रशासन भी इन्वॉल्व होता है। पूरा एक सिस्टमेटिक तरीके से रैली निकाली जाती है, जिसमें ज़्यादातर बीजेपी के कार्यकर्ता और बजरंग दल के लोग होते हैं। ये मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि मुझे सबूत मिले हैं और वो सबूत आपको भी दिखाऊंगा। एक शख्स जो मोदी जी के साथ जिनकी सेल्फी है, वो ट्वीट कर कर ये वीडियो अपलोड करता है कि देखिए और मजा लीजिए इस वीडियो का। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इस पूरी साजिश के पीछे किसका माइंड है, किसका दिमाग है और इससे किसको फायदा होने वाला है। दरअसल ये लोग नहीं चाहते कि S C, S T, O B C और माइनॉरिटी की यूनिटी बनी रहे, इसीलिए ये लगातार इस कोशिश में रहते हैं कि कहीं भी अगर झगड़ा हो तो उसको हिंदू मुस्लिम बनाया जा सके। जबकि आदिवासी पर ये लोग प्रताड़ना करते हैं, दलित पर ये लोग प्रताड़ना करते हैं, पिछड़े पर ये लोग प्रताड़ना करते हैं, तब ये भूल जाते हैं कि दलित भी हिंदू है, आदिवासी भी एक हिंदू है और जो पिछड़ा है वो भी एक हिंदू है। लेकिन जब बात इनके ऊपर आती है, खासकर जब सवर्ण समाज पर बात आती है जो अपने आप को सबसे ज्यादा अकलमंद समझता है, तब ये लोग हिंदू मुसलमान करने में कामयाब हो जाते हैं। और इसमें जो सबसे ज्यादा नुकसान उठाना पड़ता है वो है S C, S T, O B C और माइनॉरिटी को। देखिए वो वीडियो वाला जो बंदा है वो किस तरीके से वीडियो डालकर लोगों को उकसाने का काम कर रहा है और जिसकी तस्वीरें नरेंद्र मोदी जी के साथ देखी जा सकती है। ये देखिए, ये वीडियो क्या है, शेखर हिंदू योद्धा के नाम से एक ट्विटर हैंडल है जिन्होंने ये ट्वीट किया है, ये ले बाबू अर्जुन मेहर और एंजॉय कर वीडियो। दरअसल अर्जुन मेहर जो राजस्थान के रहने वाले हैं, उन्होंने एक वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा था, इन संघी लंपटों का उद्देश्य सिर्फ दंगे करवाना होता है। जब इन लंपटों को कोई इनकी भाषा में जवाब दे तो इस देश की जनता मुस्लिमों को दोष देती है। क्या इन नमूनों को लोकतांत्रिक भाषा में समझाया जा सकता है? क्योंकि इस देश की सरकार, न्यायपालिका और प्रशासन इन्हें संरक्षण प्राप्त है। ये वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरीके से मस्जिद की दीवार पर चढ़कर एक व्यक्ति भगवा लहरा रहा है। तो ये साफ-साफ है कि मुसलमानों को लगातार उकसाने की कोशिश की जा रही है, hindumuslim करने की कोशिश की जा रही है। तो अर्जुन मेहर ने जैसे ये ट्वीट किया था, उस पर शेखर हिंदू जो योद्धा करके ट्विटर हैंडल हैं, जिनकी तस्वीरें modi जी के साथ भी है, उन्होंने ट्वीट करके वीडियो डाला और साथ में लिखा, ये ले बेटा एंजॉय कर। तो अब बात करते हैं उनकी तस्वीरों पर जो modi जी के साथ वायरल हो रही है कि आखिर ये व्यक्ति किस तरीके से ऊपर तक इस आदमी के लिंक है और क्यों ये इस तरीके की पोस्ट डालकर दंगा भड़काने का काम कर रहा है। शेखर हिंदू योद्धा 12 तारीख 8वां महीना 2021 का ट्वीट है। इन्होंने लिखा है, some selfie with PM Shri Narendra Modi ji, my PM best PM in the world. इनकी तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि modi जी के साथ इस शख्स की तस्वीरें है जिस शख्स ने वो वीडियो ट्वीट किया था। इतना ही नहीं, और तस्वीरें देखिए। इस तस्वीर में देखिए तेजिंदर बग्गा जो है उनके साथ भी इनकी फोटो है। और इसके अलावा ये देखिए यहाँ पर कपिल मिश्रा, तेजिंदर बग्गा के साथ भी इनकी फोटो है। तो आप इनसे साफ अंदाजा लगा सकते हैं कि कल जो भी करौली में हुआ वो हुआ नहीं है, दरअसल वो प्लानिंग के साथ करवाया गया था। मुस्लिम मोहल्लों में जाकर वहां पर आपत्तिजनक गाने बजाना, मस्जिद के सामने तलवार लेकर डांस करना, ये साफ-साफ दर्शाता है कि इनके पीछे जो लोग हैं वो कौन हैं। साफ-साफ तार जुड़ते हैं इनके श्री नरेंद्र modi जी से, क्योंकि जिस तरीके से इनकी वीडियोस या फोटो वायरल हो रही है उसमें साफ-साफ आप देख सकते हैं कि नरेंद्र modi जी के साथ इनकी सेल्फी है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इनको ऑर्डर देने वाला और इस तरीके के दंगे भड़काने वाला कौन है और इसके पीछे किसका दिमाग है। भले ही एक तरफ नरेंद्र modi जी ट्वीट कर कर मुसलमानों को रमजान की बधाई देते हैं, वहीं दूसरी तरफ पहले ही रमजान को राजस्थान के करौली में दंगा भड़क जाता है और उसके पीछे जो लोग होते हैं उनकी फोटो modi जी के साथ होती है। और आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से ये पूरी चेन काम कर रही है और इसको नाम दिया जाता है hindumuslim दंगों का, जबकि दरअसल ये, ये जो बीजेपी के गुंडे हैं उन लोगों की तरफ से हमला होता है मुसलमानों पर। इसमें हिंदू या आम हिंदू का इसमें कोई रोल ही नहीं है, ये सारे राजनीतिक गुंडे होते हैं जो मुसलमानों पर हमला करते हैं। और फिर इसमें बचा कुचा काम करता है मीडिया, जो hindumuslim बताकर खबरें चलाता है, वो दरअसल बीजेपी को फायदा पहुंचाने के लिए और लोगों की भावनाओं को जोड़ने के लिए इस तरीके की खबरें चलाता है, ताकि जो आम हिंदू है उसकी भी भावनाएं कहीं ना कहीं बीजेपी के सपोर्ट में जाए, क्योंकि उनको ऐसा दिखाना है कि हिंदुओं की लड़ाई दरअसल बीजेपी लड़ रही है। लेकिन इसमें साफ है कि ये जो लोग हमला करते हैं या जो ये राजनीतिक गुंडे होते हैं, ये लोग हिंदू नहीं होते हैं। आम हिंदू हर जगह है, वो समाजवादी पार्टी में भी है, वो आम आदमी पार्टी में भी है, वो बहुजन समाज पार्टी में भी, हर पार्टी में है, लेकिन वो कभी मुसलमानों पर हमला नहीं करता। हमला सिर्फ करते हैं तो बीजेपी वाले। तो ये चीज़ आपको साफ समझनी होगी और मुसलमानों को भी इस बात का ख्याल रखना होगा। उनको hindumuslim की लड़ाई ना कहकर उनको ये डिस्कोर्स खड़ा करना होगा कि ये लोग बीजेपी के राजनीतिक गुंडे हैं जो हिंदू का नाम लेकर मुसलमानों से लड़ते हैं, उन पर हमला करते हैं, तभी लोगों में एक मैसेज जाएगा। नहीं तो अगर आप हिंदू मुसलमान कहेंगे तो जो आम हिंदू है वो भी आपके खिलाफ कहीं ना कहीं भड़केगा, क्योंकि इस लड़ाई में वो हिस्सा ही नहीं ले रहा है, लेकिन फिर भी उसका नाम आ रहा है क्योंकि आपको लगता है कि ये hindumuslim की लड़ाई है। दरअसल ये hindumuslim की लड़ाई नहीं है, ये बीजेपी और आरएसएस की तरफ से मुसलमानों पर हमला है। ये चीज आपको समझनी होगी। जिस दिन आपने ये डिस्कोर्स खड़ा कर दिया कि ये जो दंगे होते हैं इसमें बीजेपी और आरएसएस के लोग शामिल होते हैं, आम हिंदू इसमें शामिल नहीं होता है, तभी आप लोगों की आधी जीत हो जाएगी, क्योंकि जो आपसे लड़ ही नहीं रहा है उसका नाम लेना कहाँ तक जायज है। इसीलिए आपको भी थोड़ी सावधानी बरतनी होगी और हिंदू मुसलमान ना कहकर इसको आरएसएस और बीजेपी के गुंडे कहना बेहतर होगा, क्योंकि सच्चाई भी वही है, वही लोग इस तरीके के हमले करते हैं, मुसलमानों को उकसाते हैं, उनके घरों पर हमले करते हैं। जैसे कर्नाटक में भी देखा होगा आपने, यूपी में भी आपने देखा होगा। तो ये चीज़ें आपके सामने हैं और आपको ये समझना होगा, यही डिस्कोर्स खड़ा करना होगा, तभी जाके बीजेपी को रोका जा सकता है या इन जैसे दंगों से निजात मिलेगी। इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, आप अपनी राय जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।